दोस्तों, मैं SUDHA MISHRA Calibre Adda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आ, हिंदी में स्वर और व्यंजन में पढ़ा रही थी पार्ट वन और पार्ट टू दोनों में मैंने स्वर और व्यंजन पढ़ाए हैं। आज मैं पार्ट थ्री में स्वर व्यंजन की कुछ चीज़ें बची थी वो मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ, जैसे घोष, सघोष, alppran, mahapran, ऐसी चीज़ें पढ़ाने वाली हूँ। इसके अलावा पार्ट वन, पार्ट टू, इन चीज़ों को समझने के लिए पार्ट वन, पार्ट टू देखना बहुत ज़रूरी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक दे रखी है, आप उसको देखने के बाद ही इसको देखिएगा। आज स्टार्ट करते हैं बाकी की चीज़ों से। आ, सबसे पहले उसको जानने के लिए हमने जो पढ़ा था व्यंजन के बारे में, कवर, ये चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं यहाँ बोर्ड पर लिखे ले रही हूँ। क, ख, ग, घ, ङ, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ और म। ये सारे व्यंजन, इसको हमने नाम दिया था कवर्ग का, ये था चवर्ग, ये था टवर्ग, ये था तवर्ग और ये था पवर्ग। है, इन सारी इन सारे व्यंजन को क्या कहा जाता है? इन सारे व्यंजन को कहा जाता है sparshi vyanjan। क्या कहा जाता है? sparshi vyanjan। हाँ, एक क्वेश्चन और एग्जाम में आ सकता है कि आ, जैसे लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था ड और ढा, इसका दूसरा रूप क्या था? ड, ढ। इसको हमने क्या बताया था? गौड़ व्यंजन। गौड़। इसके अलावा इसको क्या कहा जाता है? उत्क्षिप्त व्यंजन।
और इसके अलावा एक चीज और एग्जाम में आ सकता है जो आपको नोट करने लायक है, इसमें चा, छा, जा और झा, ये चार हैं। इन च, च, छ, ज और झा को क्या कहते हैं? संघर्ष sparshi vyanjan। संघर्ष sparshi vyanjan। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ जाता है कि संघर्ष sparshi vyanjan किसे कहते हैं, तो च, छ, ज और झ, इया उसमें शामिल नहीं होता है। इन चारों को संघर्ष sparshi vyanjan कहा जाता है। अब हम आपके सामने चार चीजें जो आती हैं, aghosh, saghosh, alppran, mahapran, इनके बारे में पढ़ते हैं। इसको मैं ऐसे लिख देती हूँ, aghosh और saghosh, alppran, mahapran। सामान्य रूप से एग्जाम में आता है, अक्षर दे दिए जाते हैं कि इसमें कौन सा सघोष है, कौन सा अघोष है, दो अक्षरों का ग्रुप दे दिया जाता है, कौन सा alppran है, कौन सा mahapran है, इस तरह से आते हैं। तो हमने जो ये ग्रुप बनाया है ये पाँच पाँच का है, एक दो तीन चार पाँच, ये पांचों लाइन में पाँच पाँच के अक्षरों का ग्रुप लिया हुआ है। ये टोटल कितने हैं? पच्चीस है, टोटल पच्चीस है। तो इन्हीं में से alppran और mahapran हमने शामिल किया है। तो aghosh और saghosh को जानने के लिए हम जैसे लिखते हैं अ, आ, इससे याद रखिएगा, अ, आ से शुरू होता है तो aghosh, उसके बाद saghosh। उसी तरह आप याद करने का तरीका मैं आपको बता रही हूँ, आ से alppran, फिर mahapran, अ आ, आप ऐसे ऐसे लिख दीजिएगा। तो aghosh में हम लिखेंगे कौन कौन से नंबर रखेंगे, एक और दो, गिनती के माध्यम से जानेंगे, एक दो तीन चार और पाँच, ये इनका वर्ग हम बांट लेते हैं। तो aghosh में कौन कौन सी गिन नंबर के अक्षर रहते हैं, एक और दो, क ख च छ ट ठ त थ प और फ, ये किसमें रहते हैं, aghosh में। फिर बात हमारी आती है saghosh की। तो बाकी के जो तीन अक्षर बचते हैं, ग घ ङ, च ज झ ञ ड ढ ण द ध न ब भ म। तो एक दो इधर हो गया, तीन चार और पाँच, इस नंबर के अक्षर आ जाते हैं सघोष में। तो अगर मान लिया चा और छा का अक्षर आ गया एग्ज़ाम में और पूछ लिया गया ये अघोष है कि सघोष है, तो आपको नंबर से याद है चा छा तो पहले और दूसरे नंबर पे आता है तो वो अघोष ही है। अब हम बात करते हैं alppran महाप्राण। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है alppran, जिसको बोलने में कम ताकत लगे, अल्प प्राण हो, और महाप्राण जिसको बोलने में ज़्यादा ताकत लगे वो महाप्राण में आते हैं। तो alppran में इसका एकदम विपरीत हो जाता है, एक, तीन और पाँच। ये एक इस लाइन के अक्षर, तीन, एक के अक्षर, तीन के अक्षर और पाँच के अक्षर, ये किसमें आ गए? alppran में आए। और महाप्राण में आपके आ गए जो इसके बचे हुए हैं दो और चार, दूसरे नंबर का अक्षर और चौथे नंबर का अक्षर, ये आपके महाप्राण में आ गए। तो इस तरह आप समझ लेते हैं कि सघोष कौन-कौन से हैं। पहले और दूसरे नंबर के जो वर्ण हैं वो अघोष में आते हैं, तीन चार पाँच जो हैं वो सघोष में आते हैं। एक तीन पाँच, एक तीन पाँच ये आपका आता है alppran में, दो और चार ये आते हैं, दो, दो और चार ये आते हैं आपके महाप्राण में। अब इसके बाद आपका अक्षर बचता है या, र, ला, वा, ये चार अक्षर बचते हैं, य, र, ला, वा। ये चार बोलने में आपके, आपने जैसे देखा इन चारों को बोलने में ज़्यादा एनर्जी नहीं लग, जैसे एक मिनट में आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं इधर डिटेल में समझाती हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इसको नोट कर लीजिए। मेरे ख्याल से नोट हो गया होगा, मैं इसको रब कर दूं इधर। हाँ। या, र, ला, वा, ये हमने जल्दी से बोल दिया। तो आपका अक्षर अगर आता है या, र, ला, वा, ये कौन से अक्षर होते हैं? ये आपके अल्प, इसको बोलने में कम, इसको बोलने में कम टाइम लगा तो ये क्या हो गया? अल्प प्राण हो गया।
और अगली लाइन आपके पास क्या बचती है? श श, स, ह। श श, स, इसको बोलने में देखिए हम ताकत ज़्यादा लगा रहे हैं। ह तो इसमें ये चारों तो नहीं, ये अभी हा के बारे में मैं आपको बाद में बताऊँगी। श, स स, ये जो है ये आपका महाप्राण में आ गया, ठीक है। ये या रा लावा ये अल्प प्राण हो गया और शा शा साहा ये आपका महाप्राण हो गया। और ये अल्प प्राण होने के साथ सघोष और अघोष की बात भी हमने करी थी, तो ये सघोष हैं और ये अघोष हैं, ठीक है। अब नंबर आ अब नंबर आता है हा का। हा के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। ह, जब आप हा का उच्चारण करते हैं तो हा का उच्चारण करने में ऊष्मा तो साथ में बाहर निकलती ही है। ये आ, ये अल्प अघोष तो है ही, इसके साथ ये महाप्राण नहीं है, ये अल्प प्राण की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। हा अक्षर जो है ये अल्प प्राण की श्रेणी में आता है। इसको आपने नोट कर लिया। अब कुछ चीज़ें और एग्जाम में आती हैं, जैसे हम स्वर व्यंजन की बात करते हैं। क्वेश्चन आता है कि स्वर और व्यंजन ये किसमें आते हैं, तो जितने स्वर हैं, छोटा आ से लेके छोटा बड़ा, छोटी बड़ी, छोटा उ बड़ा उ, या अ आ इ ई ए आई ओ औ से, अ से लेके आओ तक, ये जितने स्वर होते हैं ये सघोष होते हैं। क्या होते हैं? सघोष होते हैं। इसको आप नोट कर लीजिएगा। आ से लेके औ तक जितने स्वर होते हैं ये सघोष होते हैं। मेरे ख्याल से स्वर और व्यंजन की सारी चीज़ें हमने इंक्लूड कर ली है। अगर आप भूल रहे होंगे तो ये भी आपको पता है ये कहाँ से इसका उच्चारण होता है। कवर्ग का उच्चारण आपका होता है कंठ से, फिर इसका होता है तालव्य से, टवर्ग का होता है मूर्धा से, तवर्ग का होता है दंत से और पवर्ग का ओष्ठ से। तो इन चीज़ों को आप फिर से दोहरा लीजिएगा। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।